नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology के और एक हेल्थ वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं insulin ke prakar के बारे में, किस प्रकार की insulin मौजूद है और मार्केट में जो insulin आते हैं कौन-कौन सी टाइप के insulin आते हैं और अलग-अलग प्रकार के insulin क्यों दिया जाता है, और आपको अगर प्रिस्क्राइब किया गया कोई एक प्रकार की insulin तो उसका क्या रिक्वायरमेंट है, उसका क्या यूज़ है, बेनिफिट है, सारे के सारे ये insulin के बारे में आज वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए पहली बात आपको समझाने के लिए मैं एक इमेज यूज़ करूंगा, बट उससे पहले मैं आपको समझाता हूँ insulin चाहिए क्यों। देखो insulin किन लोगों को दिया जाता है, किस पेशेंट को दिया जाता है। Insulin दिया जाता है डायबिटीज़ पेशेंट्स को, राइट। आपको पता है कि ब्लड शुगर, ब्लड ग्लूकोज जिनका हाई है उसको रेगुलेट करने के लिए insulin दिया जाता है, क्योंकि अलग-अलग प्रकार के डायबिटीज़ है, मगर इस प्रकार के डायबिटीज़ जिसमें हम बात कर रहे हैं insulin की यूज़, उस डायबिटीज़ में क्या होता है, ब्लड ग्लूकोज ज़्यादा होने से ये डायबिटीज़ कहा जाता है। तो insulin एक नेचुरली प्रोड्यूसिंग हार्मोन है, बॉडी में नेचुरली वो तैयार होता है। पैनक्रियस ये हार्मोन को तैयार करता है बॉडी में, पैनक्रियस एक ग्लैंड और उस ग्लैंड से ये हार्मोन तैयार होता है। ये insulin हार्मोन का काम क्या होता है, जब ये हार्मोन ब्लड में रहता है तो ये आकर ब्लड ग्लूकोज, जब ग्लूकोज हम खाने के बाद कोई भी खाना हम खाते हैं उसको अल्टीमेटली ब्रेक करने के बाद जो ग्लूकोज तैयार होता है बॉडी में वो ब्लड के थ्रू स्प्रेड होता है। ब्लड में ग्लूकोज का मात्रा जब बढ़ जाता है तो insulin हार्मोन ज़्यादा मात्रा में रिलीज होता है। Insulin हार्मोन का काम होता है ब्लड में रहा ये ग्लूकोज को इंसर्ट करना, कहाँ पे, सेल के अंदर ले लेना, उसके बाद उसको स्टोर करके रखना या फिर यूज़ करना। हम बॉडी में ग्लूकोज को यूज़ कर सकते हैं, हमारे सेल्स जो कोशिकाएं हैं उस ग्लूकोज को यूज़ करते हैं एज ए एनर्जी सोर्स। वो ग्लूकोज एक एनर्जी सोर्स है, उसको यूटिलाइज करके एनर्जी पैदा करता है, उससे सेल अपना काम करता है। अब जब बॉडी में ऑलरेडी एनर्जी मौजूद है, मतलब उतना ग्लूकोज की यूटिलाइजेशन नहीं है, फिर भी हम खाते जा रहे हैं, हम खाते हैं ना, खाने के शौकीन लोग होते हैं, खाते हैं, ज़्यादा खाते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा, तो ग्लूकोज को स्टोर करके रखा जाता है ग्लाइकोजन के तौर पे लिवर में। तो ये नॉर्मल ग्लूकोज मेटाबॉलिज्म है, ऐसे ही ग्लूकोज रेगुलेट होता है बॉडी के अंदर। अब देखो insulin का काम होता है ग्लूकोज को ब्लड से घटाकर ट्रांसफर करके उसको स्टोर करके लिवर में रखना ग्लाइकोजन के तौर पे। ये नॉर्मल प्रोसेस है। ब्लड में ग्लूकोज ज़्यादा हो जाएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा, उससे ही डायबिटीज़ जो है बढ़ेगा। अब आपको अगर ब्लड ग्लूकोज आपका बहुत ज़्यादा है और रेगुलेट नहीं हो पा रहा है, बॉडी में insulin का मात्रा कम हो गया, इसके कारण रेगुलेट नहीं हो पा रहा है, क्योंकि अलग-अलग कारण के वजह से होता है डायबिटीज़, अलग-अलग प्रकार के डायबिटीज़, और पर्टिकुलरली जिस डायबिटीज़ में insulin बॉडी में कम तैयार होने के कारण डायबिटीज़ ज़्यादा देर तक रह रहा है, डायबिटीज़ बहुत सालों से चल रहा है, आपको ठीक नहीं हो रहा है, वहाँ पे आपको insulin दिया जाता है। क्योंकि पहले तो मेडिसिन से ट्रीटमेंट करने की कोशिश किया जाता है, अगर उससे नहीं होता है, insulin बॉडी में कम है तो insulin ज़्यादा दे के ब्लड ग्लूकोज घटाने की कोशिश किया जाता है। तो जो insulin के टाइप यहाँ पे आपको दिया जाएगा, तीन प्रकार के insulin होता है। अब एक प्रकार के insulin डिपेंड करता है उसकी ऑनसेट के ऊपर, मतलब insulin कब काम कर रहा है, किस हिसाब से काम कर रहा है, उसके ऊपर डिपेंड करता है insulin. तो इस हिसाब से शॉर्ट एक्टिंग होता है, बहुत ही फास्ट, मतलब जिसको बोलते हैं फास्ट एक्टिंग, बहुत ही फास्ट मगर कम टाइम के लिए काम करना। उसके बाद इंटरमीडिएट एक्टिंग होता है, जो कि कुछ इंटरमीडिएट टाइम के लिए काम करता है। मतलब मान लो आप दो तीन घंटा और टोटल काम करते करते चार छः घंटे तक का काम करता है। उसके बाद आ जाता है लॉन्ग लास्टिंग, लॉन्ग एक्टिंग। वो उसका काम करना मतलब 12 घंटे से ऊपर 24 आवर्स तक वो काम कर सकता है। तो इस हिसाब से तीनों अलग-अलग प्रकार की insulin. अगर किसी इंसान को insulin खाने के टाइम के साथ-साथ कम करना है, बहुत फास्ट कम करना है, तो रैपिड एक्टिंग insulin लेंगे, शॉर्ट एक्टिंग या फिर फास्ट एक्टिंग insulin लेंगे। अगर किसी इंसान को insulin मतलब ब्लड ग्लूकोज को कम करना है दिन एक दिन के अंदर, तो उस इंसान को दिया जाएगा इंटरमीडिएट एक्टिंग insulin. अगर किसी इंसान को बहुत दिनों से ये ब्लड शुगर हाई है और उसको रेगुलेट करने के लिए insulin दिया जा रहा है, तो वहाँ पर insulin दिया जाएगा जो है लॉन्ग लॉन्ग लास्टिंग और लॉन्ग ड्यूरेशन insulin. जहाँ पर लॉन्ग ड्यूरेशन insulin देने से आ, मतलब दिन में 24 घंटे के हिसाब से ही insulin दिया जाएगा। अब insulin कितने बार दिन में आपको देना है, कितना बार देना होता है, ये डिपेंड करता है आपकी टोटल ब्लड ग्लूकोज के ऊपर और कैसे ये रेगुलेट हो रहा है उसके ऊपर। ये दिन में एक बार हो सकता है या फिर दो बार, किसी किसी इंसान में तीन बार भी ज़रूरत हो सकता है। ठीक है, आपके डॉक्टर ये डिसाइड करेंगे कि कब देना है, किस हिसाब से देना होता है। ठीक है, अभी आपको बताते हैं कि अलग-अलग प्रकार की insulin यहाँ पर क्या है और हम आपको उस हिसाब से दिखाते हैं स्क्रीन पे। आप देखें तो यहाँ पे अलग-अलग प्रकार की insulin आपको नज़र आएंगे। तो यहाँ पे आप देखिए तो आपको ये पता चलेगा कि तीन प्रकार की insulin, रैपिड एक्टिंग insulin जो हो गया, फिर इंटरमीडिएट एक्टिंग, फिर स्लो एक्टिंग। ठीक है, अब रैपिड और फास्ट एक्टिंग जो insulin है इसका तीनों प्रकार यहाँ पे दिया जाएगा। इसमें नॉर्मली आता है जो यहाँ पे देखो लिस्प्रो है, ठीक है, लिस्प्रो, ग्लूलाइसिन और एस्पार्ट, ये तीन प्रकार के हैं। यहाँ पर तीन प्रकार की रैपिड एक्टिंग insulin होता है। और ये रैपिड एक्टिंग insulin देखने में क्लियर होता है, कोई ऐसे अगर आप इसको हाथ में लेके देखो ट्रांसपेरेंट पानी की तरह दिखता है। इसका एक्शन ऑफ टाइम आप, आप देखो तो तीन एक्चुअली insulin की यूज़ तीन टाइम पे डिपेंड करता है। एक तो होता है ऑनसेट, उसके बाद होता है पीक, उसके बाद होता है ड्यूरेशन। तो ये तीनों चीज़ क्या होता है? ऑनसेट का मतलब होता है insulin लेने के साथ साथ कितने टाइम में ये एक्शन स्टार्ट होता है, तो वो है ऑनसेट। पीक होता है कि मैक्सिमम एक्शन ऑफ insulin, वो insulin लेने के बाद मैक्सिमम उसका जो एक्टिविटी है कब कितने घंटे तक नजर आता है, दैट इज पीक. और ड्यूरेशन क्या होता है? ड्यूरेशन मतलब पूरा insulin लेने के साथ साथ कंप्लीट एक्शन होने तक, एंड तक का जो टाइम है वो है ड्यूरेशन। तो ऑनसेट, पीक और ड्यूरेशन, ये तीनों चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है insulin का एक्टिविटी। तो रैपिड एक्टिंग जो होता है लिस्प्रो, ग्लूलाइसिन और एस्पार्ट, ये सारे के सारे रैपिड एक्टिंग है। और इसका ऑनसेट है 10 से 15 मिनट। मतलब नॉर्मली ये जो रैपिड एक्टिंग insulin है ना, ये दिया जाता है स्किन के नीचे या फिर ये दिया जाता है ऐसा कहीं जगह पर बॉडी में जहां पर फैट टिश्यू हो। स्किन के नीचे फैट होता है, ठीक है, जिसको हम सब क्यूटेनियस फैट बोलते हैं, और फैट हमारे एडिपोज टिश्यू में होता है, पेट के, नाभि के सराउंडिंग एरिया में, तो वो सारे जो एरियाज होता है वो एरिया पे हम ये insulin दे सकते हैं, क्योंकि insulin फैट सेल के करीब देना होता है, injection से इंजेक्ट अप्लाई किया हुआ होता है। ये injection जब दिया जाएगा इसके साथ साथ 10 से 15 मिनट के अंदर ये insulin जो है ब्लड में पहुंच जाएगा और एक्शन स्टार्ट कर देगा, और पीक एक्टिविटी होगा 1 से 2 घंटे में, और ड्यूरेशन टोटल insulin की एक्टिविटी खत्म हो जाएगा 5 से 6 घंटे के बीच। तो ये बहुत ही फास्ट एक्टिंग insulin हो गया, दिन में 2 बार या फिर 3 बार दिया जाता है। उसके बाद देखें इंटरमीडिएट एक्टिंग, जो एग्जाम्पल है एनपीएच, या फिर अभी तो कुछ मिक्स, मिक्स insulin भी यूज़ किया जाता है। देखो insulin पहले आ, क्या होता था कि 1925, 1925 में insulin डिस्कवर किया गया था। तो तहाँ जब ह्यूमन insulin है तो उसके बाद क्या किया गया था, नॉर्मली हम आ, जो है गाय से और पॉट, ये दो जगह से अलग-अलग जगह से हम सोर्स करते थे insulin को, क्योंकि ह्यूमन insulin हम प्रोड्यूस नहीं करते तो एनिमल insulin से ही काम चल जाता था। फिर उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ अस्सी की लास्ट एंड तक, 1988, 1989, उसके बाद जाके हमारे पास सिंथेटिक insulin तैयार करने का टेक्निक आया, रिकम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी यूज़ करके हम कर सकते हैं। तो हम आर्टिफिशियली, अ, कुछ insulin के जैसा दिखने वाले सब्सटेंस तैयार करते हैं जो insulin की तरह फंक्शन करेगा, उसको कहा जाता है insulin एनालॉग। तो ये सारे के सारे insulin एनालॉग है, जो लिस्प्रो है, ग्लूलाइसिन है, एस्पार्ट, ये सब insulin एनालॉग है, कोई भी रियल insulin नहीं है, ह्यूमन बॉडी की insulin नहीं है, ना तो एनिमल बॉडी की insulin है। अब इंटरमीडिएट में आता है एनपीएच, यहाँ पर ह्यूमुलिन एन और नोवोलिन एन, एनपीएच, अलग-अलग, अ, कंपनी के नाम अलग-अलग कंट्री में, देशों में अलग-अलग होता है, हिंदुस्तान में अलग है, यूएस में अलग है, अलग-अलग कंट्री में अलग है। तो यहाँ पर आप देखो कि एनपीएच की टाइप है, कैटेगरी, उसके अंदर अलग-अलग कंपनी का नाम से वो बिकता है बाजार में। तो एनपीएच यूज़ किया जाता है। कभी-कभार इंटरमीडिएट एक्टिंग सिर्फ और सिर्फ नहीं यूज़ किया जाता है, वो फास्ट एक्टिंग के साथ इंटरमीडिएट एक्टिंग को जोड़ के यूज़ किया जाता है, एज अ मिक्सचर यूज़ किया जाता है, जिसको हम बोलते हैं ह्यूमन insulin प्रीमिक्स। प्रीमिक्स और एनपीएच को एक साथ, कभी एनपीएच और प्रीमिक्स को 50-50 रेशियो में, या फिर एनपीएच प्रीमिक्स को 70-30 रेशियो में, या तो 80-20 रेशियो में यूज़ किया जाता है। और ये जो इंटरमीडिएट एक्टिंग है, इसका ऑनसेट है स्टार्ट करना काम को 1 से 3 घंटे, और पीक होता है 5 से 6 घंटे, 7-8 घंटे भी कभी-कभी। और ऑनसेट मतलब ड्यूरेशन, पूरा insulin काम करने का ड्यूरेशन, अ, 12 घंटे तक होता है, 12 से 18 घंटे तक। और स्लो एक्टिंग लास्ट प्रकार की insulin होता है, एग्जाम्पल ग्लार्जीन और डेटेमीर। और ग्लार्जीन का कंपनी नाम यहाँ पर इंडिया में बिकता है लैंटस के नाम पे, और डेटेमीर बनता है लेवेमीर के नाम पे। तो यहाँ पर ये भी, अ, क्लियर होता है, जो स्लो एक्टिंग, अ, है यहाँ पर लॉन्ग एक्टिंग, ये भी क्लियर ट्रांसपेरेंट होता है। इसका ऑनसेट 90 मिनट से लेकर 2 घंटे तक हो सकता है, मतलब 1.5 घं-, घंटे से 2 घंटे। पीक बोल के कोई कुछ नहीं होता है स्लो एक्टिंग में, क्योंकि बहुत स्लोली ग्रेजुअली वो काम करता है, ऐसा कोई पीक फेज नहीं होता है। और ड्यूरेशन है 24 घंटे तक काम कर सकता है, कुछ 12 घंटे और मैक्सिमम 24 घंटे तक ये काम करता है।
तो यहाँ पर ये तीनों प्रकार के जो रैपिड एक्टिंग, इंटरमीडिएट और स्लो एक्टिंग है, इसमें इंटरमीडिएट टाइप का जो है एनपीएच, वो एक क्लाउडी मिक्सचर होता है। उसको अगर आप ऐसे शेक करके देखोगे वायल को तो क्लाउडी लगेगा आपको, बाकी दो क्लियर अपीयरेंस आता है। अभी और एक चीज़ आपको दिखा दी, यहाँ पर जो चीज़ हम आपको दिखाएंगे, तो चलिए अभी जो चीज़ आपको दिखाएंगे वो है प्रकार भेद और उस हिसाब से ऑनसेट, पीक और ड्यूरेशन की टाइप और अपीयरेंस। तो पहली बात तो हो गया फास्ट एक्टिंग, जिनमें रेगुलर ह्यूमन insulin आता है। रेगुलर insulin ऑनसेट टाइम एक घंटे होता है मैक्सिमम, थर्टी मिनट टू एक वन आवर, पीक होता है दो से चार घंटा और ड्यूरेशन है छः से आठ घंटा। क्लियर होता है, मगर अभी हम यूज़ नहीं करते, हम यूज़ करते हैं एनालॉग जो है lispro, aspart as well as glulisine. ये ऑनसेट ऑफ टाइम पंद्रह मिनट से नीचा होता है नीचे, और पीक टाइम होता है एक से दो घंटे का, ड्यूरेशन होता है चार से छः घंटे का, अपीयरेंस क्लियर आता है। उसके बाद देखें इंटरमीडिएट टाइप जो है एमपीएच, जिसका ऑनसेट एक से दो घंटा और पीक छः से दस घंटा, ड्यूरेशन बारह घंटे तक और अपीयरेंस भी, और बारह घंटे से समटाइम्स ज़्यादा भी होता है, अठारह घंटे तक हो सकता है। अपीयरेंस इसका क्लाउडी होता है। और आखिरकार लॉन्ग एक्टिंग जिसमें आता है डेटेमीर और ग्लार्जिन। डेटेमीर एक घंटा, ग्लार्जिन वन पॉइंट फाइव आवर। यहाँ पर पीक होता है दोनों का ही मैक्सिमम पाँच घंटे तक, और डेटेमीर ड्यूरेशन ऑफ एक्शन बारह से चौबीस घंटे तक, ग्लार्जिन का चौबीस घंटे तक का एक्टिविटी। पीक टाइम नॉर्मली आप मेजर नहीं कर सकते, जनरली पीक यहाँ पे फ्लैट होता है, फिर भी पाँच से छः घंटे का जो टाइम है वहाँ पर एक्टिविटी बहुत अच्छे तरीके से ऑब्जर्वेबल होता है। मगर लॉन्ग एक्टिंग insulin में पीक बोल के कुछ ऐसा नहीं होता है। लॉन्ग एक्टिंग insulin जैसे कि डेटेमीर और ग्लार्जिन, इसका भी अपीयरेंस क्लियर होता है। तो यहाँ पर अगर एक ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है तो आप क्लियरली देख सकते हो कि अलग अलग टाइम फ्रेम में कैसे insulin काम करता है। पहला डॉटेड लाइन जो आपको यहाँ पर नजर आ रहा है ये होता है insulin जो लिस्प्रो एस्पार्ट जो है नॉर्मल प्रकार के फास्ट एक्टिंग, रेगुलर टाइप थोड़ा सा नीचे आता है। उसके बाद होता है एनपीएच जो इंटरमीडिएट टाइप हो गया। उसके बाद होता है डेटेमीर और ग्लार्जिन जो कि आ जाता है बहुत ही स्लो एक्टिंग। देखो उसका पीक ऐसा कोई ग्राफ नहीं है। यहाँ पर जो glucose concentration, glucose infusion rate बोलते हैं हम, जिसको ग्लूकोज को ब्लड से ट्रांसफर करके स्टोर किया जाता है बॉडी के सेल्स के अंदर, तो वहाँ पर ये इन्फ्यूशन रेट जो है ये पीक एक्टिविटी बाकी में नज़र आता है, स्लो एक्टिंग में नज़र नहीं आता है। फ्लैट एक्टिविटी होता है मगर चौबीस घंटे तक एक्टिविटी नज़र आता है। तो ये होता है अलग-अलग प्रकार की insulin और ये insulin कैसे काम करते हैं मैंने आपको ऑलरेडी बताया। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और ऐसे वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, bye.